T V nine Bharatvarsh की Kakhovka Power Plant से रिपोर्ट हम अब आपको दिखाने जा रहे हैं। युद्ध कवरेज के दौरान खाखोव्का प्लांट पहुंचा था TV nine Bharatvarsh. Plant की पहली तस्वीर TV nine ने ही देश को दिखाई थी। प्लांट पर खतरे की खबर भी सबसे पहले TV nine ने ही आपको दी थी।
TV nine Bharatvarsh की टीम आज उस पावर प्लांट पर मौजूद है जो Kakhovka Power Plant के तौर पर जानी जाती है। ये वो जगह है जहां पर यूक्रेन ने दो हज़ार चौदह के बाद से इसे बंद कर दिया था ताकि क्रीमिया को पानी और बिजली ना मिल सके। लेकिन रूस यूक्रेन जंग में अब इस बार जब रूसी आर्मी ने इस पर कब्जा कर लिया, उसके बाद इसको चालू किया है। और अब आप देखिए कि इस पावर प्लांट के चालू होने के बाद यहाँ से न सिर्फ बिजली सप्लाई हो रही है बल्कि पानी भी अब क्रीमिया की तरफ जा रहा है। और इस लोकेशन पर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि अभी की यहाँ वर्तमान स्थिति क्या है। आठ साल से ये पावर प्लांट को बंद करके यूक्रेन ने रखा था क्योंकि क्रीमिया रूस का हिस्सा बन गया था, लेकिन अब रूसी आर्मी ने इसे रिस्टोर किया है। और अभी देखिए ये जो पानी आपको उफनती हुई दिखाई दे रही है, इसकी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, दरअसल ये सब इसके रिस्टोरेशन का प्रमाण है कि अब यहाँ पर ये प्लांट चालू हो गया है और यहाँ से अब पानी क्रीमिया को आबाद तौर पर मिल पा रहा है। अहम बात यह है कि इस पानी मिलने के लिए बहुत ही ज़्यादा खून भी बहा है। आज हम उस पावर प्लांट के अंदर मौजूद हैं जिसके बारे में बताया गया था कि ये पूरी तरह से तबाह हो चुका है। जी हाँ, ये कहा जाता था कि रूस यूक्रेन जंग में रूसी हमले की वजह से ये पावर प्लांट तबाह हो गया है और इससे ना यूक्रेन को पानी बिजली मिलेगी और ना ही क्रीमिया को भविष्य में भी पानी बिजली मिल पाएगा। लेकिन जब हम इस पावर प्लांट के अंदर आए हैं तो ये इतना बड़ा पावर प्लांट इस समय यहाँ फंक्शनल है और ये बात आपको कैमरे पर साफ तौर पर दिखाई दे रहा होगा। पावर प्लांट के अंदर में यहाँ पर रूसी आर्मी के लोग मौजूद हैं, ये चीज़ हम देख पा रहे हैं। लेकिन अहम बात यह है कि इस पावर प्लांट में हम देख पा रहे हैं कि ये पूरी तरह से फंक्शनल है और यहाँ कोई डैमेज नहीं हुई है, किसी भी तरह का डिस्ट्रक्शन नहीं हुआ है, ये हमें दिखाया गया है और हम भी इसके सबूत यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये किस तरह से यहाँ पर काम कर रहा है। आप चारों तरफ देखिए, मेरे कैमरा सहयोगी मुनीष भल्ला आपको दिखाएंगे कि ये पावर प्लांट बिना किसी डैमेज के, बिना किसी डिस्ट्रक्शन के अभी यहाँ पर कैसे काम हो रहा है। और इससे जो पानी और बिजली मिलेगी वो पानी और बिजली क्रीमिया तक जाएगा। अहम बात यह है कि रूस और यूक्रेन के जंग में वैसे तो बहुत सारी प्रॉपर्टी की तबाही हुई है, लेकिन ये बाल बाल बच गया है और इसकी वजह से ना सिर्फ पानी और बिजली मिलेगा, बल्कि अगर आप कहें तो इस तरह के पावर प्लांट को रिस्टोर करने में जो मशक्क़त लगती उससे भी फिलहाल क्रीमिया या रूस बच गया है। Kakhovka Power Plant के बारे में कहा जा रहा था कि इस जंग में रूसी आर्मी के गोले बारूद से इस पावर प्लांट को डैमेज हो गया है और अब ये काम नहीं कर पा रहा है। लेकिन जब हम यहाँ पर पहुँचे हैं तो हकीकत कुछ और है। यहाँ हम देख पा रहे हैं कि यहाँ रूसी आर्मी ने इसको रिस्टोर किया है, ये काम करने लगा है और हमें दिखा दिखाया जा रहा है कि देखिए कितना ये फुल्ली फंक्शनल है। ये बात सच है कि हमें कैमरे पर कहीं पर भी कुछ भी डैमेज नहीं दिखाई दिया। आप चारों तरफ भी देख सकते हैं कि यहाँ जो जहाँ तक हमारी नज़रें जा रही है ये सब कुछ फुल्ली ऑपरेशनल है, फंक्शनल है, कहीं पर कुछ डैमेज नहीं हुआ है। और यहाँ से अब हम अंदर की तरफ भी अगर जा हमें दिखाया जा रहा है तो हम अब जब पावर प्लांट के अंदर भी जा रहे हैं हमें दिख रहा है कि ये किस तरह से काम हो रहा है। तो ये कुल मिलाकर Kakhovka Power Plant की सच्चाई है जो TV nine Bharatvarsh के जरिए हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये पावर प्लांट बेहद अहम है, खास करके क्रीमिया के लिए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पीछे का जो हिस्सा है यहाँ पर पानी को रिस्टोर करके रखा गया है और यहीं से फिर पावर जनरेट करने किया जाता है और अब इस पावर प्लांट को पूरी तरह से फंक्शनल किया गया है, इसका ये एक प्रमाण है।
तो बाईस मई दो हज़ार बाईस की हमने आपको मनीष झा की रिपोर्ट दिखाई और पाँच जून यानी कल की हमने आपको दिखाया कि किस तरह से बड़ा अटैक था Kakhovka Dam पर। आ, हमारे साथ मनीष झा खुद इस वक्त जुड़ चुके हैं। मनीष, हमने आपकी रिपोर्ट दिखाई जिसमें आपने बताया कि कितना इंपॉर्टेंट है ये पावर स्टेशन जो कि क्रीमिया और आसपास के इलाकों में बिजली पानी सप्लाई होती है। अब इसी को ही प्रभावित करने की दरअसल मंशा से ही अटैक हुआ।
अब बिल्कुल देखिए, बीते कुछ महीनों में लगातार दोनों तरफ से उस डैम को टारगेट करके मिसाइल से हमले किए जाते रहे थे। धीरे धीरे वो डैम कमज़ोर हो गया। जो रिपोर्ट हमने दर्शकों को दिखाई कुछ महीने पहले, जब मैं उस डैम पर पहुंचा था, मैंने वहां दो तीन घंटे का वक्त गुजारा था। आपने देखा होगा कि डैम के बाहर का हिस्सा हो जहां पानी निकल रहा है या डैम के अंदर जहां पर पावर प्लांट फंक्शनल है, वो सब रिपोर्ट हमने दिखाई थी। लेकिन देर रात में जो हमला हुआ, इतना भीषण हमला हुआ जिसकी वजह से वो डैम पूरी तरह से ध्वस्त हो गया है। अब ये किसने किया, रूस ने किया या यूक्रेन ने किया? क्योंकि आरोप तो दोनों लगा रहे हैं, लेकिन चाहे जिसका भी मिसाइल हो, असल बात यह है कि उस मिसाइल के की वजह से वो डैम ध्वस्त हो गया है। इतना सारा पानी उससे बहा है कि दो तीन बड़े इंपैक्ट तुरंत होंगे। पहली बात, क्रीमिया को पानी नहीं मिलेगा। दूसरी बात, खेरसोन के उस पूरे इलाके में वहां पर पानी की वजह से अस्सी के करीब गांव डूब जाएंगे। और तीसरी बात, जेपोरेजिया पावर प्लांट को जो एक बड़ा हिस्सा इस डैम से मिलता है पानी, वो नहीं मिलेगा। तो वैसी स्थिति में पानी को हथियार बनाने को लेकर जो लड़ाई चल रही थी, पहले भी लड़ी जा रही थी, लेकिन अब वो और अधिक विध्वंसक हो गई है। Kakhovka Dam को उड़ाने को लेकर लगातार रूस और यूक्रेन एक दूसरे पर आरोप लगाते थे, लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो आरोप आज हकीकत में बदल गया जब डैम को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया गया मिसाइल हमले में।
जी बिल्कुल
जी।
बिल्कुल, और आने वाले में इसके आने वाले समय में इसके रिएक्शंस क्या होंगे ये भी देखना पड़ेगा।